हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप ठीक होंगे। सो, आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं principle of pneumatic measuring instruments, यानी कि वायवीय मापन यंत्रों का सिद्धांत। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें जिससे सारे नोटिफिकेशन आप तक आते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। Principle of pneumatic measuring instruments में सबसे पहले हम इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे कि जो pneumatic measuring instruments है ये कहाँ से आए या इनको सबसे पहले कहाँ यूज़ किया गया था। सो, एयर की हेल्प से मेजरिंग प्रोसेस का डेवलपमेंट फ्रांस की सोलेक्स कंपनी द्वारा कार्बोरेटर के जेट के लिए सबसे पहले यूज़ किया गया था। यानी कि फ्रांस में एक कंपनी है सोलेक्स, वहाँ पे कार्बोरेटर का जो जेट होता है उसमें हमने एयर एयर की हेल्प से जो मेजरिंग प्रोसेस होते हैं उनको डेवलप किया था सबसे पहले। लेकिन टाइम के साथ साथ क्या हुआ, ये जो टेक्नोलॉजी है ये और भी ज़्यादा मेजरिंग सिस्टम्स में यूज़ होने लगी और आज pneumatic measuring instruments द्वारा जो हम इंटरनल डायमीटर्स होते हैं, एक्सटर्नल डायमीटर्स होते हैं, रफनेस, कनेक्टिंग रोड एक्सेट्रा सबका इंस्पेक्शन कर सकते हैं। क्योंकि मेजरिंग हेड और मेजरिंग सरफेस के बीच में हम कोई भी एक्चुअल कांटेक्ट नहीं रखते हैं तो उसमें जो वियर टीयर की संभावना होती है वो भी बहुत कम हो जाती है। अगर आ, मैं इसका थोड़ा सा यूज़ बताऊं जो आप आगे देखने वाले हैं वो क्या है, आपने देखा होगा जो हमने न्यूमेटिक कंपैरेटर्स पढ़े थे, या हम अगर आपने नहीं देखे हैं तो फिर हम आगे क्या करेंगे, जो हमारा कंपैरेटर वाला चैप्टर है उसमें हम न्यूमेटिक कंपैरेटर्स पढ़ेंगे, वहाँ पे हमने ये जो प्रिंसिपल है इसका यूज़ किया है। तो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये प्रिंसिपल क्या है, बट उससे पहले आ, हम ये देख लेते हैं हम इन्हें कहाँ का यूज़ कर सकते हैं। ये तो मैंने आपको बताया ही कि हम हम इनसे क्या कर सकते हैं, इंस्पेक्शन कर सकते हैं इंटरनल एक्सटर्नल डायमीटर का, रफनेस का और कनेक्टिंग रोड, इन सब का हम क्या कर सकते हैं, इंस्पेक्शन कर सकते हैं। pneumatic instruments के द्वारा हम इंटरनल होल्स का ही डायमीटर मेजर नहीं कर सकते, बल्कि जो टेपर और राउंडनेस होती है उसका भी इंस्पेक्शन कर सकते हैं। इन इंस्ट्रूमेंट से ना केवल एक्चुअल वैल्यू मिल सकती है, जबकि जो गो और नो गो वाले हमारे जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनमें भी हम इनको यूज़ कर सकते हैं। pneumatic measuring instruments जो होते हैं ये बर्नौली थ्योरम का यूज़ करते हैं, यानी कि बर्नौली थ्योरम पर काम करते हैं। इन्हें हम टू टाइप से क्लासीफाई कर सकते हैं। फर्स्ट इज फ्लो और velocity pneumatic instruments and second is back pressure pneumatic instruments. So आज की इस video में हम फ्लो और velocity pneumatic instrument डिस्कस करेंगे और हमारी जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम बैक प्रेशर pneumatic instruments के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि फ्लो और velocity pneumatic instruments क्या होते हैं।
न्यूमेटिक प्रिंसिपल पर वर्क करने वाले फ्लो और velocity pneumatic instrument का डायग्राम आपको आपकी स्क्रीन पे शो किया गया है। इस इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से एयर फ्लो रेट को मेज़र करके उसे कैलिब्रेशन के बाद आप किसी भी जॉब के डायमेंशंस का आराम से मेज़रमेंट कर सकते हैं। इसके कुछ मेन कंपोनेंट्स होते हैं और वो जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो हैं compressor, filter, valve, pressure controller या हम कहें pressure regulator, scale, tapered glass column and float, plastic tube, measuring head and your work piece. So ये तो हो गए हमारे कंपोनेंट्स। अब देखते हैं कि ये जो हमारा पूरा इंस्ट्रूमेंट है यानी कि ये जो पूरा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है ये वर्क कैसे करता है। सो, अब इसकी वर्किंग देखते हैं। सबसे पहले जो भी हमारे पास एयर होती है उसको हम कंप्रेसर में भेजते हैं और वहाँ से हम एयर को कंप्रेस्ड करते हैं। कंप्रेशन के बाद उस एयर को फिल्टर में भेजा जाता है जहाँ पे उसका डस्ट पार्टिकल और मॉइस्चर को रोककर यानी कि उसे मॉइस्चर फ्री और डस्ट फ्री करके आगे वॉल्व में भेजा जाता है और वॉल्व से वो जाती है प्रेशर रेगुलेटर में। प्रेशर रेगुलेटर यानी कि दाब नियंत्रक का काम होता है प्रेशर को कंट्रोल करना, यानी कि जितना प्रेशर आपको चाहिए उतने ही प्रेशर को वो बनाकर वहाँ पे जो हमारी ग्लास कॉलम होती है यानी कि टेपर्ड ग्लास कॉलम होती है उसमें भेजते हैं। ये जो टेपर्ड ग्लास कॉलम होती है इसमें क्या होता है, एक स्केल को कैलिब्रेटेड करके रखा जाता है। It means कि स्केल का जो कैलिब्रेशन है वो उन डायमेंशंस में किया जाता है जो आपको पता हो, यानी कि पूर्ण ही पूर्णतः ही ज्ञात हो, उनमें हमारा जो स्केल है उसका कैलिब्रेशन किया जाता है। इसके बाद क्या होता है, जो हमारा स्केल होता है इसकी रिलेटिव ही एक फ्लोट होता है जो कि क्या है, हवा में तैरता रहता है, यानी कि हवा में लटका रहता है। इस स्केल के साथ ही एक प्लास्टिक ट्यूब जुड़ी रहती है जिसके एंड पर मेजरिंग हेड लगा होता है। इस मेजरिंग हेड को हम उस जॉब के अंदर यानी कि उस हमारे वर्क पीस के अंदर डाल के रखते हैं जिसका हमें इंटरनल डायामीटर का इंस्पेक्शन करना होता है। जैसे ही जो आपकी कंप्रेस्ड एयर होती है वो जब प्रेशर रेगुलेटर से होते हुए इस प्लास्टिक ट्यूब में जाती है तो वो मेजरिंग हेड के दूसरे एंड पर बने दो ऑरिफिस से निकलती है। ये जो हमारा मेजरिंग हेड होता है ये डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं होता हमारे जो वर्क पीस है उसके, उनसे कुछ ना कुछ इसका डिस्टेंस रहता है। जैसे जो भी आपकी एयर होगी वो इन दो ऑरिफिस से जो हमारा इंटरनल डायामीटर है वर्क पीस का उस पर पड़ेगी। और इस जब ये जो आपकी एयर है, कंप्रेस्ड एयर है, जब ये हमारा जो ऑरिफिस है इससे निकल के जो वर्क पीस है उसके सरफेस पर पड़ती है तो इसकी वैल्यू हमें पता चलती है जो मेटल फ्लोट है, यानी कि जो फ्लोट मैंने आपको बताया था स्केल पे लगा रहता है इससे, तो इससे हमें पता चल जाता है कि जो इंटरनल डायामीटर है उसकी वैल्यू क्या है। सो, यही होता है हमारा फ्लो और velocity pneumatic instrument. I hope कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा और आपको Video पसंद आया होगा। अगर आपके लिए Video हेल्पफुल रहा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये Video कैसा लगा। Thanks for watching, thank you.